बद्धी पुलिस ने कई दिनों से दिल्ली में सुराक इकठे कर एक गिरोह का परदाफाश करने में सफलता हासिल की हैं मिली जानकारी के अनुसार ये गिरोह लोगों के बैंक खातों से पैसे निकालने की वारदातों को अंजाम देता था इस गिरोह के परदाफाश होने से थोका धढ़ी के काफी मामले सुलच सकते हैं बद्धी पुलिस ने देश भर में बैंक खातों से पैसे निकालने वाले गिरोह का परदाफाश किया है मिली जानकारी के अनुसार थाना बद्धी में दिनेश कुमार निवासी सिर्मौर द्वारा पेटियम के माध्यम से एक लाख रुपए के गबन का मामला दर्ज करवाया गया था जिसके उपरांत एसेचो बद्धी लकवीर सिंग की अगवाई में एक टीम का गठन किया गया औ पुरे देश में इस तरह के मामले सामने आते हैं और सभी आरोपी पुलिस की गिरफ्त में नहीं आपाते लेकिन बद्धी के जिला अधिक्षक रोहित मालपानी के निर्देशा नुसार थाना प्रभारी बद्धी की टीम ने कई दिनों से दिल्ली में सुराक इकठे किये औ और इस गिरोह का परदाफाश करने में सफलता हासिल की वहीं पुलिस को कॉल सेंटर से कई प्रकार के हाइटेक उपकरन भी बरामद हुए हैं और पुलिस सारी प्रतिक्रिया पूरी होने के बाद कॉल सेंटर को सील करेगी इस गिरोह के परदाफाश होने से धोका धड़ी क काफी मामले सोलच सकते हैं मामले की पुष्टी करते हुए ASP बद्दी NK शर्मा ने बताया कि इस गिरोहु के सदस्य दिल्ली में एक कॉल सेंटर से लोगों के ATM वा बैंक खातों की जानकारी लेकर उनके खातों से पैसे निकालते थे उन्होंने बताया कि पुलिस ने एक आरोपी विवेक कुमार को गिरफतार कर लिया है और बाकी आरोपियों की तलाश की जा रही है उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि अपने बैंक खाते और ATM की जानकारी किसी को फोन पर ना दे और इसका नाम विवेक कुमार है जो बिहार का निवासी आया गया है यूबक को हमने गिफार के लिया आमनी को भी तलाश कम जारी किये हुए हैं ये शाहतक दिली में क्रेटिक कार्ड कॉल से लाते थे जहां पर ये सिटी चैनल के लिए बद्दी से अधित्य चडधा की रिपोर्ट